साथियों नमस्कार, satna star news में आपका स्वागत है। मैं हूं कैलाश पयासी। केईसी कंपनी का कारनामा रुकने का नाम नहीं ले रहा है। वर्तमान में छः करोड़ रुपए की लागत के पाइप चोरी हो चुके हैं। जानकारी के मुताबिक केईसी इंटरनेशनल कंपनी का भ्रष्टाचार का रथ बाबूपुर चौकी में जाकर रुका, जहां पर छः करोड़ चालीस लाख रुपए की लागत के पाइप रखे हुए थे, जिनमें 10-20 पाइपों को छोड़ दिया जाए तो तकरीबन छः करोड़ रुपए के पाइप चोरी होना बताया जा रहा है। जबकि विभागीय सूत्रों की माने तो इस घटनाक्रम के पीछे पीसी गुप्ता का ही कोई षड्यंत्र बताया जा रहा है। विभागीय सूत्र कहते हैं कि पीसी गुप्ता का नाम प्रत्यक्ष रूप से इस मामले में सामने ना आए, इसके लिए उन्होंने अपने पेटी कॉन्ट्रैक्टर के द्वारा इस चोरी का मामला दर्ज कराया है। जबकि कई लोग ये कहते हैं कि वहां पर पाइप रखे ही नहीं गए। कईयों का कहना तो ये है कि इसके पीछे केसी गुप्ता अपनी बुरी नीयत रख रहे हैं। आपको बता दें कि बाण सागर परियोजना फेज टू का काम चल रहा है। यह पूरा काम अठारह सौ बहत्तर करोड़ रुपए का है, जिसको 10% एबव में ठेका दिया गया, वह है केईसी इंटरनेशनल लिमिटेड। चौदह महीने के टाइम पीरियड में इस काम को पूरा करने का ठेका इनका है। जल निगम के जीएम नीरव अग्रवाल से जब इस संदर्भ में बात की गई तो उन्होंने फ़ोन नहीं उठाया। इस पूरे मामले पर वास्तविक पक्ष जानने के लिए जब केईसी कंपनी के जीएम पीसी गुप्ता को कॉल किया गया तो उन्होंने भी फ़ोन नहीं उठाया। इस कारण से उनका पक्ष सामने नहीं रखा जा सका। बाकी विभागीय सूत्र हमें बहुत आश्वस्त करते हैं कि यहाँ पे व्यापक तौर पे गड़बड़ियाँ की गई हैं। जिस तरीके से पाइप को वीडियो में लाता और ले जाता दिखाया जा रहा है, उससे यह पता चल रहा है कि कंपनी के लोग ही इस काम को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं और बीच में मुनाफा कमाना चाहते हैं। खैर, इसकी सच्चाई क्या है वो बहुत जल्द आपके सामने होगी।